आज हम लोग 125 से 150 तक प्रश्नों को करेंगे और लगभग लगभग ये समझिए कि हमने इस चैप्टर में 80 परसेंट पढ़ लिया है। LCM HCF से क्वेश्चन आते हैं, एक नंबर या दो नंबर का क्वेश्चन रेलवे एग्ज़ाम या एसएससी एग्ज़ाम में आपको देखने के लिए मिलता है। मैं बहुत ध्यान से पढ़ा रहा हूँ आपको, आप भी ध्यान से पढ़ते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। और मुझे पता है ऑलरेडी कोर्स बहुत लेट चल रहा है, आपको मैंने सारी कंडीशंस बताई हुई है कि मैं किस किस परिस्थितियों से वर्तमान में घिरा हुआ हूँ, तो वो सभी चीज़ें मेरे दिमाग में ऑलरेडी हैं। मुझे भी अच्छा नहीं लगता जब मेरी वजह से आपको लेट होता है। शुरुआत करते हैं हम लोग आगे। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन इस तरह के आप लोगों ने पढ़ लिए थे। तेईस का ऐसा सबसे छोटा गुणज ज्ञात कीजिए जिसे 18, 21, 24 से भाग देने पर क्रमशः 7, 10, 23 शेष बचे। सबसे पहली बात तो आंसर वो होगा जो 23 का मल्टीपल होगा, 23 से कटेगा, पहली बात तो ये। दूसरा ये है कि जब 18 से भाग कर रहे हैं तो 7 शेषफल बच रहा है। अब आप एक चीज़ सोचिए, 18 से भाग किया, 18 को 9 से आप भाग दीजिए तो आपको पता है पूरा पूरा कट जाएगा। आप 7 को 9 से जब भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, 7 ही बचेगा। एक चीज़ समझ में आ गई। तो रिमाइंडर कहाँ कहाँ पे 7 बच सकता है, आप सबसे पहले तो यही चीज़ देख लीजिए। यहाँ पर आप देखेंगे कि 4 2 6 और 3 9, यहाँ पे तो रिमाइंडर 7 बचेगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे 6 और 3 9, तो यहाँ पर रिमाइंडर बचेगा 3। इसके बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे 2 और 3 5, तो यहाँ पर रिमाइंडर कितना बनेगा, 5 बनेगा। अगर आप यहाँ पर देखेंगे 3 और 3 6 और 1 7, तो रिमाइंडर यहाँ पर 7 बनता दिखाई दे रहा है। ये भी कंफर्म कर लो कि क्या ये संख्या 23 से कटेगी। आप इसमें प्यार से भाग लगाओ, डरने वाली बात नहीं है, आप भाग लगा करके देखिए, क्योंकि जब तक आपको शांति नहीं मिलेगी आत्मा मच्छी की तरह तड़पती रहेगी, मतलब मछली की तरह तड़पती रहेगी। देखिए तेईस कम तेईस कितना बचेगा, 7। यहाँ पर 1 नोट कर लीजिए, तेईस तिया उनहत्तर और बचेगा कितना आपका 2। फिर आप 3 नोट कर लीजिए और तेईस ही कम तेईस, तो पूरा पूरा ये कट जाएगा। तो यहाँ पर आंसर 3013 बन जाएगा। समझ में आ गया सवाल? सवाल सारे अच्छे हैं, ध्यान से पढ़ते रहो। नेक्स्ट सवाल करिए और इसको करने की कोशिश कीजिए। सिंपल है, 4 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या बताओ जो कि 5, 6, 8, 15, 18 से भाग देने पर हर कंडीशन में 2 शेष बचे। आपको पता है 18। सबसे पहले अगर 9 से रिलेटेड कोई संख्या दिखाई दे रही है, 9 से कटने वाली, तो आप लोग उसी का हेल्प जरूर लें। जैसे यहाँ पे 18 है, अट्ठारह से भाग देने पर, सभी से भाग देने पर दो शेष बच रहा है। तो आप इसमें डिजिटल सम का तरीका लगा के देखिए। साथ ही साथ हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है पंद्रह और यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है पाँच। पंद्रह और पाँच भी हमें दिखाई दिया। तो पाँच का रूल आप जानते हैं, यूनिट डिजिट में भाग दे के देखना है। तो सभी में शेषफल कितना बचेगा? दो बचेगा। पाँच से समझ में नहीं आएगा। हम लोग पहले नौ से दे के देखते हैं, ठीक है। देखिए जैसे यहाँ पर छः और तीन नौ और ये नौ, तो यहाँ पर कितना बचेगा? दो बच रहा है, दो। नौ सात और दो नौ, यहाँ पे दो बचेगा, यहाँ पर भी दो बच रहा है। आगे आप देख लो नौ सत्रह और ये चार इक्कीस, तो यहाँ पर तीन शेषफल बचेगा, ये तो कभी आंसर होगा नहीं। ये नौ और नौ कट जाएगा, सात और दो नौ कट जाएगा, यहाँ पर जीरो शेषफल बचेगा, ये भी आंसर नहीं होगा। अब ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू दो आपके पास है, इनको आप कैसे कंफर्म करेंगे? आपको आठ का रूल भी मैंने बताया था। आठ का रूल क्या है? जैसे नाइन थ्री सिक्स टू, समझ लो फिर से, जैसे नाइन थ्री सिक्स टू ये नंबर है, तो यहाँ पे जो तीसरा अंक है ये विषम है, तीसरा अंक विषम है, तो लास्ट के दो अंक में आप जोड़ के देखिए कितना, चार ऐड कीजिए तो कितना होगा सिक्सटी सिक्स। आप जब इसे आठ से भाग देंगे तो यहाँ पर आठ अट्ठे चौंसठ, तो शेषफल कितना बचेगा? दो बचेगा। बिल्कुल सही है, दो बच रहा है। एक दूसरी संख्या भी है nine seven two two, nine seven two two, यहाँ पर तीसरा डिजिट क्या है हमारे पास? विषम है, तो यहाँ पर लास्ट डिजिट में लास्ट दो अंकों में चार जोड़िए ट्वेंटी सिक्स। जब आप आठ से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर शेषफल कितना बचेगा? शेषफल दो बचेगा। आठ या चौबीस, तो शेषफल हमारा बचेगा दो। उसने क्या कहा कि चार अंकों की, ध्यान से बात समझिए, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या उसने आपसे पूछी है, तो इन दोनों में बड़ी संख्या कौन सी है आप खुद ही सोचिए, ऑप्शन नंबर वन या टू। तो आपको समझ में आ रहा है सर हमें तो ये संख्या बड़ी दिखाई दे रही है, तो आपका ऑप्शन नंबर टू आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया? तरीके से प्यार के साथ समझाया है, बताइए आप लोग। चलो आगे चलते हैं हम लोग। क्या है अगला सवाल हमारा, बस आप लोग पढ़ते रहो ध्यान से। तेरह का वह सबसे छोटा गुणक जिसे चार पाँच छः और आठ से भाग देने पर प्रत्येक दशा में दो शेषफल बचे। मेरे से पहले सवाल को कर लो। जैसे पाँच है, पाँच से ये तो जीरो है, यहाँ पे पूरा पूरा कट जाएगा संख्या, ये आंसर नहीं बनेगा, आठ सौ चालीस आंसर नहीं बनेगा। हाँ, दूसरा या फिर तीसरा आंसर हो सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे, पाँच से दो और तीन में हम कंफर्म हो गए कि या तो सेकंड या फिर थर्ड। अब आप लोग आठ का रूल लगाइए, ठीक है, और अगर आप चार का रूल लगाएंगे तो चार से लास्ट के दो डिजिट काट के देखेंगे, दो शेषफल बचेगा, यहाँ भी दो शेषफल बचेगा, तो चार से भी आपको कुछ खास फ़ायदा नहीं होगा। क्या करिए, आप आठ का रूल लगा करके देखिए, और तेरह से वह संख्या कटनी भी चाहिए।
तो तेरह से ही काट के देख लो इनमें से कौन कौन संख्या कट जाएगी। क्या आठ सौ बयालीस तेरह से कटेगी क्या? इसको आप काट के देखिए, तेरह से। तेरह से कटेगा छः बार और कितना बचेगा आपका? छः बचेगा बासठ तो तेरह से संख्या नहीं कट रही। पच्चीस सौ बाईस को आप काट के देखिए, पच्चीस सौ बाईस को आप तेरह से काट के देखिए। वैसे तो भाग आप मेरे से तेज़ी से कर लेते होंगे, लेकिन मैं तो समझाने के लिए आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, आपने भाग किया तेरह से, तेरह से जाएगा एक बार, बचेगा कितना? वन टू, और यहाँ पर हमारे पास दो नोट डाउन कर लेंगे हम। तेरह से जाएगा नौ बार एक सौ सत्रह, और यहाँ पर बचेगा पाँच, फिर से हम दो नोट डाउन कर लेंगे और तेरह चौक बावन। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर तीसरा हमें सही दिखाई दे रहा है। ऐसे आप लोग कर लेंगे। समझ में आ गया या नहीं? इसको बेसिक तरीके से भी हम लोग कर सकते हैं, इसका बेसिक तरीका भी आप लोग समझ लीजिए। ये तो मैंने एग्ज़ाम वाला तरीका आपको सिखाया है। देखो बेसिक तरीके सीखने भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर बेसिक नहीं सीखोगे तो पछताना पड़ेगा। तेरह का वह सबसे छोटा गुणज जिसे चार पाँच छः आठ से भाग करने पर प्रत्येक दशा में दो शेष बचे। तो एक बात आप खुद ही सोचो, चार पाँच छः आठ से भाग करने पर हर बार दो बचाना है, ठीक है। तो आप एक चीज़ सोचिए, lcm लो पहले, lcm लेंगे फोर फाइव सिक्स एट का। मुझे आप lcm बताओ कितना आएगा, चार पाँच छः आठ का lcm बताओ। lcm में सबसे बड़ी पावर लेते हैं आप, दो की पावर तीन, यहाँ पर पाँच आ जाएगा और यहाँ पर तीन भी तो आएगा। समझ में आ गया? तो ये आठ पंजे चालीस थी एक सौ बीस, यहाँ पर एक नंबर और आएगा सात, ठीक है। यहाँ पर पाँच छः सात, यहाँ पर सात आएगा और आठ, ये बात ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि मुझे लग रहा था कि कुछ इसमें गड़बड़ हो सकता है सवाल में। तो यहाँ पर हम लोग एक संख्या और लेंगे, हालांकि अगर ऐसे करोगे तो तरीका यही रहेगा करने का, अगर सात नहीं है तो ऐसे ही करेंगे हम लोग, तरीका यही रहेगा, तरीके पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो हमें मालूम है कि दो की पावर तीन हम लेंगे, हमारे पास यहाँ पाँच आएगा, हमारे पास तीन भी आएगा और सात भी आएगा। बात समझ में आ गई? तो ये आठ पंजे चालीस तिया एक सौ बीस और बारह सत्ते चौरासी, तो आठ सौ चालीस हमारे पास आ गया। ये क्लियर है आठ सौ चालीस कैसे आया? मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। अब आठ सौ चालीस एक ऐसी संख्या है जो चार पाँच छः और आठ से भाग देने पर हर बार कटती जाएगी, लेकिन मुझे दो शेषफल बचाना है तो मुझे इसमें दो जोड़ना पड़ेगा, तो ये आठ सौ बयालीस हो गया।
अब एक बात सोचिए, आप 842 को तेरह से काट के देखिए, तेरह से कटती है या नहीं? तो जब आप इसे काट के देखेंगे ये तेरह से बिल्कुल नहीं कटेगी, चाहे आप यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप को भी बुला लेना, नहीं कटेगी तो भाई नहीं कटेगी। नरेंद्र मोदी जी भी साक्षात अगर दर्शन दें और कहें कि आपसे इस संख्या को काटो तो नहीं कटेगी, डेफिनेटली नहीं कटेगी। आपको क्या करना पड़ेगा, आप इस 840 का डबल लो। 840 का जो डबल है कितना आएगा, 1680, 1680। दो तो हर बार जोड़ना ही पड़ेगा क्योंकि ये तो बचाना ही है। तो हमें 1682, ये आप तेरह से काट के देखना, ये भी नहीं कटेगी। अब आप इसका तीन गुना लीजिए तो होगा क्या, जब आप तीन गुना लेंगे तो चौबीस पच्चीस सौ बीस आएगा, पच्चीस सौ बीस आएगा और प्लस के दो भी इसमें कर देना, कितना आएगा पच्चीस सौ बाईस, पच्चीस सौ बाईस आ गया। अब जो पच्चीस सौ बाईस जब आप जब तेरह से काटेंगे तो धड़ल्ले से कटेगी भाई साहब, दिन दहाड़े कटेगी, ये संख्या तुरंत कट जाएगी, एकदम कट जाएगी। ये लो, जब काट के देखो, मैंने काट के भी आपको बोटी बोटी करके दिखाई थी इसकी अभी आपको, तो ये कट जाएगी 2522, समझ गए? तो इस तरह से। लेकिन एक बात आप खुद सोचो, मान लो वो संख्या 2522 भी ना होती, हमें पाँच छः सात बार ये काम करना होता, मान लो हमें 840 में 8 9 10 तक जाना पड़ता, तो सवाल तो ये बहुत बड़ा हो जाता। तो हम लोग क्या करेंगे, मेरी बात को आप ध्यान सुनिए, हम लोग इसको थोड़ा और शॉर्ट करते हैं, बस प्रेम भाव से शांति रख के धैर्य से इस बात को समझते हुए चलना, सब कुछ मैं समझा दूंगा आपको। देखो यहाँ पर जो संख्या बनी 840, हमने किया क्या है, पहले इसमें एक से गुणा की, दो ऐड कर दिया, 840 हमने इसमें दो से गुणा की, फिर दो ऐड कर दिया, हमने इसमें तीन से गुणा की, फिर इसमें दो ऐड कर दिया। अगर मान लीजिए तीन पर भी बात ना बनती तो हमें क्या करना पड़ता, चार से गुणा, और दो तो हर बार ऐड करना ही पड़ेगा क्योंकि शेषफल बचाना है। समझ रहे हो मेरी बात? तो हम क्या करते हैं, इतने लंबे प्रोसेस में ना पड़ के हम क्या कर लेते हैं, इसको 840 और साथ में एक कॉन्स एक वैल्यू के ले लेते हैं और प्लस के दो। ये के का क्या मैटर है, के का मान वही एक दो तीन चार पाँच छः सात, के की यही वैल्यू है जो हम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ रख रहे हैं, के का मान है। हमें तो ये पता है, हम इसे भाग करेंगे, हम इस संख्या को भाग करेंगे और हमें क्या करना पड़ेगा, तेरह से काट के देखना पड़ेगा क्योंकि तेरह का मल्टीपल वाला आंसर होगा। अगर वो ना बोलता कि तेरह का सबसे छोटा गुणज ज्ञात कीजिए, ये तेरह वाली बात ही ना होती तो हमारा आठ सौ बयालीस आंसर हो जाता। समझ रहे हैं आप मेरी बात? ठीक है, तो यहाँ पर मामला क्या है, तेरह वाला है, तो तेरह को देखो। अब आप क्या करें, तेरह से काट के देखें, इसे काटे तेरह से। जब हम तेरह से काटेंगे, तेरह से छः बार, और हमारा बचेगा यहाँ पे छः, तो तेरह चौका बावन और बचेगा आठ, सात में के और दो बचाना है तो दो यहाँ पे लेना पड़ेगा। तो ये हमारा शेषफल बच गया।
ये हमारा क्या है? आठ के प्लस दो। बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही? आठ के प्लस दो, ठीक, ये हमने रिमाइंडर ले लिया एक तरह से। अब यहाँ पे जो वैल्यू आई आठ के प्लस दो, अब आप क्या करिए, के की वैल्यू रख के देखो, एक रखो, जैसे आठ एकम आठ, आठ एकम आठ प्लस दो, क्या दस तेरह से कटेगा? बिल्कुल भी नहीं कटेगा। के की वैल्यू दो रखो, आठ दूनी सोलह और दो अट्ठारह, क्या अट्ठारह कटेगा? नहीं कटेगा। के की वैल्यू तीन रखो और प्लस के दो ऐड करो, कितना आएगा? ट्वेंटी सिक्स। बिल्कुल ये ट्वेंटी सिक्स तेरह से कट जाएगा। तो इस तरह से हम बहुत जल्दी आंसर तक पहुंच जाएंगे। बेसिक तरीके से सवाल आपको पेपर में नहीं करना, लेकिन मालूम रहना चाहिए, प्रश्नों को करने का कॉन्फिडेंस आपका इससे बढ़ता है। बात समझ में आ गई क्या? चलो पेपर में करने वाला तरीका मैंने समझा दिया। ये सवाल पांच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या, देखो भाई वह सबसे बड़ी संख्या, ध्यान दो, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे तीन पाँच आठ बारह, तीन पाँच आठ बारह से भाग करने पर प्रत्येक दशा में दो शेष बचे। तो यहाँ पर आप पाँच का रूल भी लगा सकते हैं। तो पाँच का रूल जब लगाएंगे तो यहाँ पर तो शेषफल चार बचेगा, यहाँ पर तीन, यहाँ पर जीरो और यहाँ पर दो। समझ गए? तो प्रत्येक दशा में दो शेषफल बचाना है, तो पाँच से आप लोग भाग देके देखिए, दो शेषफल तो यहीं बच रहा है, या किसी और का कहीं भी बच रहा है, कहीं और भी बच रहा है नहीं ना। तो यहाँ पर चार शेष बचेगा, यहाँ पर तीन शेषफल, इकाई के अंक को भाग देना है, यहाँ पर जीरो शेषफल और यहाँ पर दो शेषफल। चलते हैं आगे, इसको पढ़िए भाई सभी बालक। चलो हम लोग ये सवाल करके देखते हैं। चार अंकों की ऐसी सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, पंद्रह, अट्ठारह, इक्कीस, चौबीस से भाग देने पर ये ये शेष बचे। देखो चार कम हुआ, चार कम हुआ और ये चार कम हुआ, चार का डिफरेंस आ रहा है। तरीका नंबर वन कि आप lcm ले लीजिए, उसमें से चार घटा दीजिए, एक आंसर। ठीक, lcm लीजिए, तरीका नंबर वन, सभी का पंद्रह, अट्ठारह, इक्कीस, चौबीस का lcm और माइनस चार। दूसरा तरीका क्या है, हम अट्ठारह को उठा लेते हैं, ये बताया मैंने पहले भी, अट्ठारह नौ से कटेगा, तो अट्ठारह के केस में रिमाइंडर क्या है, यहाँ पर फोर्टीन है, तो फोर्टीन को आप नौ से भाग दीजिए, कितना बचेगा रिमाइंडर, पाँच बचेगा। कहाँ पर पाँच बचाएंगे आप वो देखिए, पाँच कहाँ पर बचेगा, जैसे छः बारह सोलह और ये तेईस, तो अट्ठारह पाँच तेईस, यहाँ पर पाँच शेषफल बचेगा। भाई आप जोड़ेंगे छः छः बारह चार सोलह और सात तेईस, तो तेईस में तीन और दो पाँच, तो डिजिटल सम पाँच आया। क्या यहाँ पर डिजिटल सम पाँच आएगा, पाँच दस सोलह और यहाँ पे पाँच, दस, सोलह और ये ये भी यहाँ पे कितना बच रहा है, सात तेईस, ठीक है, यहाँ पे भी पाँच रिमाइंडर बच रहा है और पाँच पाँच दस छः सोलह, यहाँ भी तेईस, तो यहाँ पे यहाँ भी डिजिटल सम पाँच आ रहा है और यहाँ भी डिजिटल सम पाँच आ रहा है और यहाँ भी डिजिटल सम पाँच आ रहा है। तो इससे तो पता आपको नहीं चलेगा, तो आप लोग दूसरे तरीके से जाइए। दूसरा तरीका कौन सा है आपके पास, हम लोग जाते हैं यहाँ पे, जैसे पंद्रह को अगर आप उठाएं, ठीक है, तो पंद्रह अगर आप उठाएंगे तो पंद्रह आपको पता है पाँच से कटेगा, मेरे से पहले आंसर करो सभी, पंद्रह पाँच से कटेगा तो पंद्रह के केस में शेषफल कितना है हमारे पास, ग्यारह। तो अगर आप ग्यारह को पाँच से भाग देंगे तो शेषफल कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। तो कहाँ से बचेगा एक, यहाँ से जीरो शेषफल बचेगा, यहाँ से चार शेषफल बचेगा, यहाँ से दो शेषफल बचेगा और यहाँ से एक शेषफल बचेगा। तो ये आपको सोचना है, समझना है, प्रैक्टिस से ये सब चीज़ आपके आ जाएंगी। तो सेवन फाइव फाइव सिक्स आपका आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कोशिश करिए भाई। चलो जी, अब हम इस सवाल को देखते हैं क्या करना है इस सवाल में। बहुत ही धैर्य के साथ देखिए। छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है? सबसे बड़ी उठानी है छत्तीस अड़तालीस, इससे भाग करने पर प्रत्येक स्थिति में दस शेष बचता है, प्रत्येक स्थिति में दस बचता है। जैसे अगर आप छत्तीस से भाग कर रहे हैं और छत्तीस का तरीका पता ही होगा कि छत्तीस नौ से कटता है, तो आप लोग करिए क्या, दस को उठाइए और दस भी नौ से काट के देखिए, शेषफल चाहिए आपको एक। एक शेषफल कहाँ कहाँ बचेगा, ये नौ तो सारे कट ही जाने हैं जब आप नौ का तरीका लगाएंगे। और यहाँ पर कितना बचेगा, सात, चौदह और ये सत्रह, तो नौ से यहाँ पे शेषफल नहीं बचेगा एक, और यहाँ पर आठ और सात पंद्रह, तो यहाँ पर शेषफल बचेगा छः, और सात और तीन दस, यहाँ पर शेषफल बचेगा एक, और सात और चार ग्यारह, तो यहाँ पर शेषफल बचेगा दो, तो ये भी आंसर आपका नहीं होगा। बात समझ में आ गई? तो यही एक ऑप्शन है जहाँ पर शेषफल आपका कितना बच रहा है, एक। तो तरीका आपको समझ में आ गया होगा, ऐसे पेपर में उठा के पटक देना ऐसे सवालों को। अगला सवाल, इसको करो, ये भी एक प्यारा सवाल है। नाइन एट फोर सेवन में से न्यूनतम किस संख्या को घटाया जाना चाहिए ताकि जब इसे दस, नौ, आठ, सात से विभाजित किया जाए तो प्रत्येक स्थिति में क्रमशः नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक इस तरह शेषफल बचे। ठीक है, ये सवाल ऐसे ही है क्या भाई? नौ, आठ, सात, छः, इस तरह तो फिर पाँच आएगा, चार आएगा, तीन आएगा, दो, एक से भाग देने पर ये ये शेषफल बचे। आपको पता है दस और एक कम हुआ, नौ, आठ हो गया, एक कम, एक एक कम होते चला है। तो ऐसे सवाल आपने किए थे, है ना? लेकिन यहाँ पे चेंज है। यहाँ पे क्या चेंज है कि इस संख्या में से न्यूनतम किस संख्या को घटाया जाना चाहिए। थोड़ा सा चेंज है इस सवाल में, तो आप लोग इस चीज़ को समझना बहुत ध्यान से देखो। सबसे पहले तो इसमें से घटाने के लिए कह रहा है नौ आठ नौ आठ चार सात, नाइन एट फोर सेवन में से किस न्यूनतम संख्या को घटाया जाना चाहिए। अब देखिए न्यूनतम संख्या इसमें से घटेगी तो आपके पास जब आप इसमें से न्यूनतम संख्या घटाओगे तो आपके पास मैक्सिमम घटा के आएगा। क्या कह रहा हूँ मैं कि आप दस में से अगर अधिकतम एक अंक वाली संख्या घटाएं, मतलब अधिकतम बड़ी से बड़ी एक अंक की संख्या घटाएं, तो वो बड़ी से बड़ी ये हो गई। तो जितनी दस में से जितनी बड़ी से बड़ी संख्या आप घटाओगे उतना ही यहाँ मिनिमम बचेगा, उतना ही यहाँ छोटा बचेगा। तो ऐसे ही उसने कहा है कि गिवन नंबर में से नौ आठ चार सात में से न्यूनतम की संख्या को घटाया जाना चाहिए। तो अगर आप इसमें से न्यूनतम संख्या घटाओगे, छोटी संख्या घटाओगे, तो उतनी ही बड़ी संख्या बराबर में बचेगी। ये बात समझ में आ रही है। अब वो क्या कह रहा है, घटाया जाना चाहिए ताकि जब इसे क्रमशः दस नौ आठ सात दो से विभाजित किया जाए तो क्रमशः इतना इतना शेष प्राप्त हो। तो अब जो यहाँ पे वो नंबर बनेगा, जो भी नंबर यहाँ पर बनेगा, कौन सा नंबर बनेगा हमें तो बिल्कुल भी मालूम नहीं है, लेकिन वो जो भी नंबर हो उसे जब आप भाग करेंगे दस नौ इस तरह से आठ सात इस तरह से भाग करोगे दो तक, तो आपके पास शेषफल कितना बचना चाहिए? आपके पास शेषफल नौ बचे, आठ बचे, सात बचे, छः बचे और इस तरह से करते हुए शेषफल एक बचे। कुछ सवाल की रूपरेखा क्लियर हुई है या नहीं, मुझे आप इतनी सी बात बताओ। फिर से सुनिए, वाट ये आ, कुछ गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, number should be deducted from what minimum आना चाहिए, ठीक है। Number should be deducted from this number so that it gives remainder when divided by, हाँ ठीक है, तो इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। फिर से सुनिए, नाइन एट फोर सेवन में से छोटी छोटी संख्या कौन सी आप घटाएंगे जिससे कि, ताकि जब इसे दस, नौ, आठ, सात, दो से विभाजित किया जाए तो इतना इतना शेष बचे। तो हमारे पास घटाने के बाद एक संख्या आएगी। अब उस संख्या को जब आप इन संख्याओं से भाग करेंगे तो शेषफल नौ, आठ, सात इस तरह से आपके पास बचना चाहिए। अब एक बात बताओ आप लोग मुझे, मैं मैं एक संख्या लिखता हूँ, जैसे यहाँ पे दस एक, दो, तीन, चार, पाँच। आप मुझे बताओ, मैं जब इसे दस से भाग दूंगा कितना शेषफल बचेगा? आप क्या सीधा आइडिया लगाओगे कि सर दस से भाग दोगे तो यहाँ पैंतालीस है, इसका मतलब शेषफल बचेगा पाँच। One, two, four, seven, eight, nine. जब मैं इसे दस से भाग लगा रहा हूँ शेषफल बताइए कितना बचेगा? आप कहोगे सर दस अटे अस्सी, तो शेषफल बचेगा नौ। जब मैं एक संख्या लिख रहा हूँ यहाँ पर चार, सात, दो, तीन, और यहाँ पर एक संख्या लिखी, शेषफल कितना बचेगा? आप कहोगे भैया तीन बचेगा। चलो आपने एक बात समझ ली कि दस से शेषफल देखना बहुत आसान हो रहा है आपके लिए। अब आप एक बात खुद सोचिए, एक बात मेरी यहाँ पे ध्यान से समझिए, नौ, आठ, चार, सात में से एक ऐसा नंबर आपको घटाना है कि आपको जो नंबर मिलेगा उस नंबर को दस से भाग करने पर, ध्यान से मेरी बात समझना, उस नंबर को दस से भाग करने पर शेषफल कितना बचेगा? नौ। शेषफल कितना बचेगा? नौ बचेगा। तो शेषफल जब यहाँ पे नौ बचेगा तो ये जो नंबर आएगा यहाँ पर, ये एक ऐसा नंबर होना चाहिए जिसका इकाई का अंक नौ हो। ये जो ऊपर नंबर आएगा इसका इकाई का अंक ऐसा आना चाहिए जिसका नौ हो, जिसका इकाई का अंक नौ हो। तो ये नंबर नौ कब देगा? तो आप खुद ही सोचिए, नौ, आठ, चार, सात, सात में से कौन सा एक नंबर घटाएंगे आप जो यहाँ पर इकाई का अंक नौ बचेगा? तो यहाँ पर आठ होना चाहिए। इधर से कैरी लेंगे, सत्रह हो जाएगा, सत्रह में से आठ जाएगा तो नौ बचेगा। तो आठ किस में है यहाँ पे? आठ यहाँ पे एक ही नंबर में है, बाईस सौ अठासी। तो यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा ये आंसर हो जाएगा। आपके दिमाग में ये चीज़ उठ सकती है कि सर अगर कोई दूसरे ऑप्शन यहाँ पे ऐसे हो जाएं जिनमें इकाई का अंक आठ हो तो मामला फंस जाएगा, बिल्कुल फंस जाएगा। इसलिए आपको इसका बेसिक तरीका भी आना चाहिए। बेसिक से भी मैं आपको एक और सवाल आएगा ऐसा वो करा देता हूँ। पेपर में ऐसे करना है, ठीक है। मैंने कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया, ज़्यादा समय ले लिया, आप इसे स्पीड बढ़ा के देख लेना। आगे एक सवाल और आएगा ऐसा, तब कराता हूँ उसको बेसिक से। ये सवाल पढ़ो, छः अंक की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे इतने इतने से विभाजित करने पर इतना इतना शेष बचे। तो देख रहे हैं आप चार का डिफरेंस आ रहा है, तो तरीका वही है कि lcm ले लीजिए, ठीक है, और माइनस चार, ठीक, तो आंसर बन जाएगा। अगर आप उससे नहीं करना चाहते तो यहाँ पर बयालीस और सत्तर है, तो अगर कोई संख्या सत्तर से कट रही है तो यहाँ पर उठा लीजिए इसको, ठीक है, यहाँ पे दस से भाग दीजिए और यहाँ पे दस से भाग देंगे तो छः शेषफल बच रहा है, सारी जगह छः शेषफल बच रहा है, मामला फंस जाएगा ऐसे तो।
आप लोग देखिए पाँच का तरीका लगा के देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता है कि पंद्रह पंद्रह पाँच से कटेगा, आप इसे ग्यारह को भाग दीजिए, एक शेषफल बचेगा, सभी जगह एक शेषफल बच रहा है, ठीक। तो यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है मामला। हमारे पास हम कौन सा रूल और लगा सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे सात और छः, तो हम लोग सात और छः भी नहीं लगा सकते, ठीक है। सात से फिर काट के देखना पड़ेगा हमें। तो आप लोग क्या करिए, इस सवाल का एक बेसिक तरीका भी है कि आप लोग lcm ले लीजिए, वैसे हो जाएगा शॉर्ट से भी। तो हमारे पास क्या है, पंद्रह, twenty five, thirty five, forty two और यहाँ पर सेवेंटी। और हमें पता है कि डिफरेंस यहाँ पे चार का डिफरेंस चल रहा है, पच्चीस से हो गया इक्कीस, पैंतीस से इकतीस, बयालीस से अड़तीस और माइनस चार। तो एक तरीका तो आपका ये हो गया, ठीक है, तरीका नंबर वन। लेकिन ये बात ध्यान रखना, आप क्या बात ध्यान रखनी है, छः अंकों की संख्या बनानी है आपको, छः अंकों की संख्या। तो यहाँ पर एक lcm आएगा, अब वो कुछ भी lcm आए, मुझे नहीं पता क्या आएगा, यहाँ पर एक lcm आएगा। जैसे lcm आप चाहो तो लिख सकते हो। ये सवाल मैंने पहले कराया है कि आपको, मुझे लग रहा है कराया है, चलो कराया भी होगा। तो यहाँ पे lcm मान लीजिए एल आएगा और माइनस आप क्या करोगे, चार करोगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, छः अंक की छोटी से छोटी संख्या बनाना पड़ेगा। इसे इसे एल को, इस lcm को छः अंक की छोटी से छोटी संख्या आपको बनाना पड़ेगा। वही गुणा कर करके देखना पड़ेगा और फिर उसमें चार घटाएंगे, तब जाके आपका आंसर बनेगा। एक तरीका तो ये है, ये तो मैंने आपको पहले भी कराया। बताओ यहाँ तक अगर आपको कोई डाउट हो तो मुझे आप लोग बताओ। नहीं है डाउट, ठीक है। तो एक तरीका तो आपका ये है, दूसरा वही है, हम लोग दूसरा तरीका लगा के देखते हैं। यहाँ पे हमारा, हमने इसको देख लिया, पाँच से देख लिया, दस से देख लिया, अब हम तीन का लगा के देखते हैं क्योंकि पंद्रह हमें दिखाई दे रहा है, तीन और नौ एक ही बात है, ठीक है। तो हम तीन से काट के देखते हैं, जैसे पंद्रह तीन से कटेगा और तीन से ग्यारह काटेंगे तो तीन तीन नौ, हमारे पास रिमाइंडर बचेगा दो। दो कहाँ कहाँ पे बचेगा, जैसे सात या हम लोग देखें नौ कट जाएगा और सात छः तेरह और एक चौदह, तो यहाँ पर तो रिमाइंडर बचेगा हमारा पाँच, ठीक। यहाँ पर देखेंगे पाँच दो सात और एक आठ और छः चौदह, यहाँ पर हमारा बचेगा पाँच, चार चार आठ और एक नौ और ये पूरा छः कट जाएगा। तो हमारे पास जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सही कर रहे हैं बिल्कुल या नहीं, तीन पंजे पंद्रह और हमने देखा तीन तिया नौ, तो हमारे पास बचा दो। और इसको देखेंगे चार छः दस और ग्यारह और एक बारह, डिजिटल सम बनेगा तीन। तो हमने एक ऑप्शन शायद गड़बड़ किया है यहाँ पे। पहला ऑप्शन हम फिर से चेक करते हैं, हमारे पास कितना बना, सात और एक आठ और नौ, या नौ को छोड़ दो, हाँ ठीक है, छः को छोड़ दो, सात और एक आठ और आठ में भाग देंगे, तीन दूनी छः, तो आपका दो शेषफल बचेगा। हमने कुछ गड़बड़ की होगी यहाँ पे ज़रूर, तभी हमारा समझ नहीं पाए हम लोग। यहाँ पे दो बनेगा। तो दूसरा तरीका आपका ये हो गया, समझ गए ना आप लोग, ठीक है। चलो आगे चलते हैं हम लोग। ये सवाल देखो, उस छोटी छोटी संख्या के अंकों का योग क्या है। अच्छा सवाल है, जिसे पंद्रह अट्ठारह बयालीस से भाग करने पर प्रत्येक दशा में शेषफल आठ बचता है और जो तेरह से पूर्णतः विभाज्य हो। इस बार अंकों का योग वो पूछ रहा है, ठीक है। आप एक बात देखो, जब भी अंकों का योग पूछे तो आपको डिजिटल सम का तरीका पता होना चाहिए। वो संख्या अट्ठारह से कट रही है, कोई भी एक संख्या है, हम लिख लेते हैं उस छोटे से छोटी संख्या के अंकों का योग। एक संख्या है हमारे पास और जब हम इसे डिवाइड करते हैं पंद्रह अट्ठारह बयालीस से, फिफ्टीन अट्ठारह और बयालीस से, तो हमारे पास प्रत्येक दशा में शेषफल आठ बचता है। अब एक बात आप बताओ, जब अट्ठारह से कोई संख्या कट रही है तो ये संख्या नौ से भी तो कटेगी, ये संख्या नौ से कटेगी, ठीक है, और नौ से कटेगी अगर ये संख्या तो इसके अंकों का योग कितना होना चाहिए, आठ। तो किसके अंकों का योग आठ हो रहा है, छः और दो आठ। यहाँ पर आंसर बन गया, यहाँ पर अंकों का योग छः, यहाँ पर अंकों का योग चार और यहाँ पर सात, तो आपका छब्बीस आंसर बनेगा। समझ गए? यस और नो बताओ आप लोग, मुझे सवाल समझ में आया है या नहीं। बीच बीच में भाई रेस्ट भी चाहिए होता है, तो मैं एक साइड थोड़ा सा रुक जाता हूँ। कर लोगे? अगला सवाल ट्राई करो मेरे से पहले, ये लो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ के देखो आप लोग। चलो जल्दी से करो इस सवाल को, क्या होगा इस सवाल का आंसर, या इसको आप करना बाद में, पहले आप ये सवाल देखो। ये वाला सवाल, तेरह का वह सबसे छोटा गुणज जिसे इतने से भाग करने पर प्रत्येक दशा में दो शेष बचे। ये फिर से मुझे लग रहा है दोबारा आ गया सवाल, चार पाँच छः सात और आठ से, ये तो अभी अभी कराया ना हमने आंसर, ये कैसे लौट के आ गया वापस। ये वाला सवाल पढ़ो, पाँच दस पंद्रह बारह से भाग देने पर दो शेष रहे, किंतु सात से भाग देने पर कोई शेष ना रहे। तो इसका जो आंसर बन रहा है वो ये बच रहा है, क्योंकि पाँच से ये एक सौ अस्सी बन जाएगा और दो तो दो शेष बचेगा, और सात से काटेंगे सात दूनी चौदह और चार सात छः बयालीस, तो ये आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है, कर लोगे ना, lcm प्लस दो, ठीक है, हाँ बेसिक से भी कर सकते हो चाहो तो, और ऐसे भी कर सकते हो। ठीक, ये सवाल करिए आप लोग, बताइए आंसर क्या बनेगा।
चलिए करते हैं इस सवाल को हम लोग। क्या है इस सवाल में? अंकों का योग पूछा है। सोलह, चौबीस, तीस, छत्तीस से भाग करने पर आठ, सोलह और ये ए बचे और सात से पूर्णतः विभाज्य हो। वही देखो, उस तरह का ही सवाल है। मेरे से पहले आंसर करने की कोशिश कीजिए। अगर कोई संख्या छत्तीस से कट रही है, ठीक, छत्तीस से कट रही है कोई संख्या, तो इसका मतलब वो नौ से भी डेफिनेटली कटेगी। ये संख्या तो नौ से भी कट जाएगी। और शेषफल कितना बच रहा है? अट्ठाईस बच रहा है। छत्तीस के केस में अट्ठाईस शेषफल बच रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप अट्ठाईस को भाग करोगे नौ से, ठीक है, हम कौन सा तरीका लगा रहे हैं जो अभी अभी या अभी अभी नहीं, मैं कितनी बार आपको सिखा चुका हूँ। तरीका हम यही लगा रहे हैं कि छत्तीस कटेगा नौ से और छत्तीस के केस में शेषफल कितना है? अट्ठाईस। तो नौ से जब डिवाइड करोगे तो शेषफल कितना बचेगा? एक। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ठीक है, जहाँ पर शेषफल एक बचेगा, ठीक। तो यहाँ पर शेषफल एक बचेगा, यही अपना आंसर हो जाएगा। ये देखिए आपको सवाल समझ में आ गया होगा, क्योंकि डिजिटल सम का तरीका हमने लगाया है। बात समझ में आ गई ना? ये तरीका पता है आपको, छत्तीस नौ से काटा, कट रहा है, नौ से ही भाग दिया अट्ठाईस को, एक बच रहा है, यानी कि ऐसा ऑप्शन ढूंढिए जिसका डिजिटल सम एक बन रहा हो। बात समझ में आ गई? चलो बिल्कुल समझ में आ गई। अगला प्रश्न, ये देखो, ये एक अच्छा सवाल है, जैसा अभी मैंने सवाल पीछे आपको समझाया था उसी की जैसा सेम सवाल है। वह छोटी छोटी संख्या कौन सी है जिसे 1936 से घटाने पर, देखो 1936 से घटाने पर और छोटी से छोटी संख्या, तो छोटी से छोटी तो यहाँ पर फिर बड़ी से बड़ी बचेगी, ठीक। परिणामी संख्या को, यानी कि जो संख्या बची यहाँ पर, इसको भाग दिया जाए नौ, दस, पंद्रह से, किसी से भी भाग देने पर सात शेष रहता है, तो सात शेष बच रहा है। खुद ही सोचिए, अगर नौ से डिवाइड कर रहे हो आप इस संख्या को और सात शेषफल बच रहा है, इसका मतलब इस नंबर का डिजिटल सम सात रहा होगा। तो डिजिटल सम सात कहाँ पर बन सकता है ये आप देखो सबसे पहले तो, ठीक है, सात शेष रह रहा है, ठीक। तो डिजिटल सम आप लोग देखिए सात कहाँ पर बनेगा, सात ही बच रहा है ना, ठीक है। बेसिक से भी मैं इसको करा दूंगा, चिंता मत करो, चिंता बिल्कुल करनी है नहीं। पहले आप लोग इसे करो मेरे तरीके से जो मैंने आपको सिखाया, इकाई के अंक वाले तरीके से भी ये सवाल बन जाएगा, हो जाएगा, ठीक है।
चलो मैं सवाल समझाता हूँ आपको, बड़े ध्यान से समझना क्या करना है आपको। देखो यहाँ पर 1936 है, 1936 है, इसमें संख्या घटाओ आप, ठीक। तो उस संख्या का या 10 से इसमें पकड़ो, इसमें आप पकड़ो 10 से, हाँ इसमें हम 9 का रूल गलत लगा रहे हैं, हम लोग पकड़ेंगे यहाँ पे 10 से। उस सवाल में भी हमने शायद 10 से ही पकड़ा था, ठीक है, वो भी मैंने आपको शायद 10 से ही कराया था। सवाल अच्छा है, बढ़िया बेहतरीन सवालों में से एक है। हाँ देखो ये सवाल हमारा, और 10 से ही हमने इसको उठा के फेंक दिया था, तो हम इस सवाल में भी 10 वाला ही तरीका लगाएंगे। कहाँ है हमारा ये सवाल? सवाल नंबर था हमारा ये 14। देखो आपको पता है कि मैं केवल 10 ले लेता हूँ, ये संख्या जो भी है उसने ये कहा कि जो भी नंबर बच रहा है यहाँ पे वो 9, 10, 15 में से किसी से भी भाग देने पर शेष 7 रहेगा। जब 7 शेष रहेगा तो शेष 7 कैसे रहेगा? इस संख्या का इकाई का अंक ऐसा हो जिसका जो 7 हो, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, 1936 में से हम लोग क्या संख्या घटाएं जो यहाँ पे 7 बचे। तो अगर आप इधर से एक लोगे तो 16 बनेगा, 16 में से कितना घटाओ जो 7 बचे, 9, और 9 वाला कौन सा आंसर है, 39। एक ही हमारा आंसर है 39। तो ये पहला तरीका इस सवाल का। बताओ सवाल समझ में आया या नहीं? क्लियर हो गया सवाल? मुझे लगता है सवाल बिल्कुल चकाचक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसका बेसिक तरीका अब मैं आपको समझा देता हूँ, वो आप ध्यान से समझना। देखो बेसिक तरीका क्या रहेगा, तरीका नंबर 2, आपको पता है कि 1936 में से हम एक छोटा नंबर घटाएंगे तो हमको मैक्सिमम यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। अब आप एक बात देखिए, परिणामी संख्या 9 से भी काटें, 10 से काटें, 15 से काटें, हर एक स्थिति में 7 शेष बचे, तो वो संख्या आप लिखो 9, 10, 15 का lcm कितना आएगा, 90, और इसमें आपको 7 शेष बचाना है तो ये लीजिए 7 ऐड कर दिया, यानी कि 97, 97 वो पहला नंबर होगा, 97 वो पहला नंबर होगा जिसे 9, 10, 15 से यदि भाग करें तो 7 शेष रहेगा।
लेकिन वो क्या कह रहा है, वह छोटी छोटी संख्या कौन सी घटाएं। तो यहाँ पर एक छोटी से छोटी संख्या घटानी है हमें 1936 में से, जिससे कि हमें यहाँ बड़ी से बड़ी संख्या मिल जाए। यहाँ बड़ी से बड़ी संख्या, ये 97 बड़ी से बड़ी है क्या? नहीं, बड़ी से बड़ी नहीं है 97, बिल्कुल भी नहीं है। तो ये तो हमारा हम नहीं लेंगे। हम लोग करेंगे क्या, 90, ये तो वो पहली संख्या है, इससे आगे भी कोई संख्या आएगी, जैसे हम इसमें दो से मल्टीप्लाई कर दें और सात ऐड कर दें तो 90, 182, 187 आएगा। तो ये 187 भी तो ऐसी नंबर है जिसे 9, 10, 15 से भाग करने पर सात शेषफल बचेगा। हमें तो बड़ी से बड़ी नंबर चाहिए। ये लो, बड़ा सा बड़ा नंबर हम बना लेते हैं 9, और हम मल्टीप्लाई करते हैं 20 से 1800, तो कितना आएगा हमारे पास 1807। क्या 1807 से भी कोई बड़ा नंबर होगा? हम जा सकते हैं एक और नंबर आगे लेके 90 इंटू ट्वेंटी वन और प्लस के सेवन, तो यहाँ से कितना बनेगा हमारे पास 189, 189 और ये 7, तो अट्ठारह सौ सत्तानवे हमारे पास एक ऐसा नंबर होगा जो 1936 घटाने के बाद बनेगा। 1936 में से कुछ छोटी छोटी संख्या घटाने के बाद बनेगा। तो हमने मान लिया वो कोई भी संख्या लिख लेते हैं, आप स्मॉल एम लिख लीजिए। तो यहाँ पर 1936 माइनस इसको इधर लेके आइए अट्ठारह सौ सत्तानवे और बराबर ये एम। तो जब आप घटाएंगे तो आपका कितना बचेगा, यहाँ से 39 बचेगा। बताओ बात समझ में आई है या नहीं आई? मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन करता हूँ, सवाल ये अच्छा है, बेसिक से समझने लायक है। मैं आपसे फिर से पढ़ता हूँ और फिर से इस सवाल को एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यान से मेरी बात समझना। The least number which should be subtracted from nine one nine three six so that the remainder which when divided by nine, ten and fifteen leaves the remainder seven in each case. वो ये कह रहा है कि 1936 से छोटी से छोटी संख्या कौन सी घटाएं कि जो संख्या हमें मिले उसको 9, 10, 15 में से किसी से भी अगर आप भाग दें तो हर स्थिति में 7 शेषफल बचे। अब खुद ही एक बात सोचो, 1936 में से एक छोटे से छोटा नंबर आपको घटाना है तो बराबर में बड़े से बड़ा नंबर आपको मिलेगा जो हर स्थिति में 7 शेषफल देगा। अब 9, 10, 15 से कटने वाला और 7 शेषफल देने वाला पहला नंबर 97 है। पहले आपने 9, 10, 15 का lcm लिया प्लस 7 उसमें ऐड कर दिया 97। लेकिन क्या 97 बड़े से बड़ा होगा? खुद ही सोचो, कॉमन सेंस नहीं, और भी बड़े से बड़े नंबर आप बना सकते हैं इससे। तो आप 1936 के क्लोज जाइए जितना जा सकते हैं। आपने दिमाग लगाया कि 90 में अगर 21 का गुणा करें और सात जोड़े तो अट्ठारह सौ सत्तानवे। कुछ के दिमाग में आएगा, सर 22 से गुणा क्यों नहीं की? बहुत बढ़िया सवाल है, उम्दा प्रश्न उठेगा आपके दिमाग में। तो ये 90 इंटू बाईस कर सकते हो, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। प्लस सात, तो यहाँ पर तो जीरो आएगा और ये कितना आएगा, नौ दूनी अट्ठारह, आठ कैरी वन अट्ठारह एक उन्नीस सौ अस्सी आएगा और प्लस सात, तो कितना आ गया उन्नीस सौ सतासी। ये तो बड़ा आ गया, उन्नीस सौ छत्तीस से बड़ा आ गया। तो भाई हमें तो बड़ा नंबर थोड़ा ना लेना है, ठीक है, हमें बड़ा नंबर थोड़ा ना लेना है, इससे बड़ा हम कैसे ले सकते हैं, ठीक है, इससे बड़ा नहीं ले सकते। तो हमने ये ले लिया अट्ठारह सौ सत्तानवे, तो उन्नीस सौ छत्तीस माइनस एम बराबर एटीन नाइन्टी सेवन, आपस में इन्हें बदल लो और घटा के बचेगा थर्टी नाइन। ये तरीका होगा इस सवालों करने का। बेसिक तरीका मैंने आपको सिखा दिया कि 1936 में से एक नंबर घटाएं घटाएंगे, मैक्सिमम बचेगा, तो वो नंबर ऐसा होगा जब हम उस नंबर को 10 से भाग करेंगे तो उसके इकाई का अंक सात होना चाहिए। बात क्लियर है क्या? कुछ लोग कहेंगे सर हमें तो अभी भी समझ में नहीं आया। अगर समझ में नहीं आया तो दो तीन बार देखो। चलो आगे चलो, हम लोग आगे चलते हैं। ये सवाल देखो फिफ्टीन, पढ़ो और ध्यान से करने की कोशिश करो। छः नौ बारह पंद्रह से भाग देने पर दो शेष बचता है, तो भैया इसको कराने की ज़रूरत है क्या? अट्ठारह, तो नौ नौ यहाँ तो बचेगा नहीं, नौ नौ यहाँ बच जाएगा और यहाँ पर एक शेषफल बचेगा और यहाँ पर जीरो शेष बचेगा, तो ये आपका nine nine zero two answer हो गया। ठीक है, आगे चलो, nine nine zero two. Next प्रश्न, ये सवाल पढ़ो और फटाफट उत्तर लगाओ, आगे चलो। पढ़ो सवाल जरा, क्या है? अड़तालीस साठ और चौंसठ से भाग देने पर पूरा पूरा भाग जाए। तो देखो सबसे पहली बात तो जो संख्या साठ से कट जाए वो दस से भी कटेगी, तो दस से बी नहीं कटेगा, सी नहीं कटेगा, ये तो ऑप्शन कभी नहीं होंगे, या तो ए और या फिर डी। ठीक, कंफर्म कर लेते हैं। अड़तालीस से अगर कोई नंबर कट रही है तो वो नंबर आठ से भी कटेगी, तो हम लोग यहाँ पर आठ का रूल लगा के देखते हैं। आठ का रूल जब आप लगाओगे तो यहाँ पर क्या होगा, नाइन नाइन ज़ीरो ज़ीरो, तीसरा अंक विषम है तो लास्ट में दो अंकों में चार जोड़िए तो जीरो चार, तो जीरो चार कटेगा नहीं आठ से, तो इसका मतलब ये संख्या नहीं कटेगी। ठीक है, अब यहाँ पे तो जो ये तीसरा अंक है वो कितना है, सिक्स है, तो इस केस में तो लास्ट की डिजिट में चार जोड़ेंगे नहीं, सीधा 600 को ही काट के देखिए, क्योंकि आठ का रूल लास्ट के तीन डिजिट को काट के देखता है। 600 पूरा पूरा कट जाएगा, आठ सत्ती छप्पन, चार बचेगा, आठ पंजे चालीस, तो आपका ऑप्शन नंबर पहला आंसर बन जाएगा। कर लोगे ना? नेक्स्ट सवाल, ये सवाल बढ़िया है, बेहतरीन सवाल है। देखो वृत्ताकार स्टेडियम है, अब वृत्ताकार स्टेडियम अगर हम ले लें तो ले लेंगे, क्या दिक्कत है, ये लो।
ये वृत्ताकार स्टेडियम हमने ले लिया और कोई व्यक्ति सपोज दैट ये प्रारंभिक बिंदु और यहाँ से भागना स्टार्ट करता है, यहाँ से भागना उसने स्टार्ट किया और वो भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, भागता ही जा रहा है जब तक उसको उसकी मंजिल ना मिल जाए। आपको भी चलते रहना है जब तक आप अपने गोल तक ना पहुँच जाएं। ये लीजिए, उसका पहला चक्कर कंप्लीट हो गया, फर्स्ट चक्कर कंप्लीट। और मान लेते हैं कि इसने पहला चक्कर 10 बजे स्टार्ट किया था, 10 एम पर, और 10 मिनट में इसने एक चक्कर पूरा कर लिया। तो पहला चक्कर ही लगाएगा 10:10 पर, फिर ये जाएगा दूसरा चक्कर लगाएगा 10:20 पर, फिर तीसरा चक्कर लगाएगा 10:30 पर, ये तो कॉमन सेंस समझ में आ रहा होगा। फिर चौथा चक्कर लगाएगा 10:40 पर, फिर पांचवा चक्कर लगाएगा 10:50 पर, छठा चक्कर लगाएगा वो 10:60 पर, यानी कि 11 बजे। मैं आपसे एक चीज़ और कहता हूँ कि एक दूसरा बालक, उसने भी दौड़ना स्टार्ट किया था, रेड कलर से बना रहा हूँ, उसने भी दौड़ना स्टार्ट किया था 10 बजे ही, लेकिन वो अपना चक्कर कंप्लीट करता है 15 मिनट में। तो पहला चक्कर इसने 10:15 पे कंप्लीट किया होगा, क्योंकि दस दस पर, सॉरी दस पर उसने भागना स्टार्ट किया, 10:15। दूसरा चक्कर इसने 10:30 पर, तीसरा चक्कर इसने 10:45 पर, और चौथा चक्कर इसने 10:60 पर। ठीक इस तरह से, यानी कि 10:60 का मतलब क्या है, 11 बज गए। तो आप एक चीज़ देखिए, यहाँ पे, यहाँ एक चक्कर लगा चुका, ये दो चक्कर लगा चुका, ये तीन चक्कर लगा चुका। पहला बालक तीन चक्कर लगा चुका है और दूसरा बालक पहला चक्कर और दूसरा चक्कर, दो चक्कर लगा चुका है 10:30 तक। 10:30 तक इसने तीन चक्कर लगाए, 10:30 तक इसने दो चक्कर लगाए। बात समझ में आ गई। अब मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, आप कॉमन टाइमिंग देखिए, 10:30 की है और यहाँ पर भी 10:30 की है। दोनों ही व्यक्ति पहले बिंदु से स्टार्ट करते हैं और घूमते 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 एक व्यक्ति पहुंचता है 10:30 पर, पहला व्यक्ति जिसके तीन चक्कर हो गए। दूसरा व्यक्ति पहले स्थान पर पहुंचता है 10:30 पर, उसके दो चक्कर हो गए। दोनों सेम टाइम पे वहां पहुंचे हैं प्रारंभिक स्थान पे, इसका मतलब वो आपस में मिले होंगे। 10:30 पर प्रारंभिक बिंदु पे हैं तो वो वहां पर मिले होंगे। तो यही एक सवाल बनता है यहाँ पे कि ये पहली बार कब मिलेंगे, कि ये पहली बार कब मिलेंगे, ये एक सवाल बनता है। तो पहली बार मिलेंगे वो 10:30 पर। बात समझ में आ गई। कब मिलेंगे? पहले पॉइंट पर, प्रारंभिक बिंदु पर 10:30 पर मिलेंगे। ठीक, तो हम क्या बताना चाहते हैं आपको, वही आप समझने की करिए कोशिश, वरना भाई साहब गलत काम हो जाएगा मेरे हाथ से। देखो, समझना मेरी बात को। तो हमने एक चीज़ देखी कि 10 मिनट, 20, 30, ठीक है, 40, 50, ऐसे 60 आएगा, और यहाँ पर 15 और 30, 45, ये 60 आएगा, ठीक, इस तरह से हम चलते जाएंगे। तो यहाँ पर कॉमन टाइमिंग हमारे पास कितनी है, ये 30, ठीक है, बात समझ में आ रही है। कॉमन टाइमिंग हमारे पास कितनी है, 30। तो ये 30 कैसे आया, क्या ये 30 10 से भी कट रहा है और क्या ये 30 15 से भी कट रहा है? बिल्कुल। तो मैं ये कह सकता हूँ क्या कि 10 और 15 का lcm कितना है, 30 है। 10 और 15 का lcm 30 है, बिल्कुल समझ में आ गया। और 30 क्या है, 10.5, जहाँ पर वो पहली बार मिले। इस सवाल को पढ़ो आप, अब आपको सारी रूपरेखा समझ में आनी स्टार्ट हो जाएगी। सवाल ये है कि ए बी सी एक ही समय पर वृत्ताकार स्टेडियम में एक बिंदु से एक ही दिशा में, यहाँ से एक बिंदु से ए बी और ये सी भागना शुरू करते हैं। ए एक चक्कर दो सौ बावन सेकंड में, ए एक चक्कर लगाता है दो सौ बावन सेकंड में, बी चक्कर लगाता है 308 सेकंड में और सी चक्कर लगाता है एक सौ अट्ठानवे सेकंड में। वो ये कह रहा है वे आरंभिक बिंदु पर कितने समय बाद फिर से मिलेंगे। अब घूम के आएगा पहला व्यक्ति, फिर घूम के आएगा दूसरा व्यक्ति, फिर घूम के आएगा तीसरा व्यक्ति। तो वो वो टाइमिंग पूछ रहे हैं कि कब प्रारंभिक बिंदु पर कितने समय बाद मिलेंगे। बात समझ में आ गई क्या? चलो समझ में आ गया होगा। अब तरीका भी समझ में आ गया कि आपको lcm लेना है। अब क्या करना, दो सौ बावन, एक सौ अट्ठानवे और तीन सौ आठ का lcm लेना और लेते ही रहना, जब तक पेपर की घंटी ना बज जाए तब तक लेते रहना। बिल्कुल आप क्या करेंगे, ऐसे मत करना क्योंकि सेकंड का जो वैल्यू है वो बड़ी है। आप क्या करो, सबसे पहले इसे बदल लो मिनट में, ज़्यादा आसान रहेगा आपके लिए। और मिनट में बदलने का तरीका आपको मालूम होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। दो सौ बावन है, साठ से अगर आप भाग कर दें तो बिल्कुल इसे आप मिनट में बदल सकते हैं। चार बार तो भाग पूरा पूरा जाएगा, चार बार भाग जाएगा दो सौ चालीस और बचेगा बारह और ये कितना साठ। तो यहाँ पर चार सही एक बटे पाँच यानी कि पाँच चौक बीस और एक इक्कीस, इक्कीस बटे पाँच, इतने मिनट। सिमिलरली आप बी के लिए बदलिए, बी के लिए बदलेंगे कितना, तीन सौ आठ, तो साठ से भाग दीजिए, पाँच बार तो जाएगा ही जाएगा, और ये आठ और बटे साठ, तो यहाँ पर पाँच से ही चार से काट दी, चार दूनी आठ और चार से पंद्रह, पंद्रह पंजे पिछहत्तर और दो सतहत्तर बटे पंद्रह, इतने मिनट। समझ में आ गया। सी के बारे में क्या है, वन नाइन्टी एट, तो वन नाइन्टी एट का मतलब है तीन और एक सौ अस्सी तो यहाँ पे अट्ठारह और यहाँ पर साठ। तो तीन सही छः से काटिए तीन बार और छः से काटिए दस बार तो ये तीस और तीन तैंतीस तो ये थर्टी थ्री अपॉन टेन इतने मिनट। बात समझ में आ गई? अब आप क्या करेंगे? क्या करेंगे बताओ क्या करेंगे? कुछ तो करेंगे ही ना। तो हम लोग इसको लिख लेंगे सात गुणा तीन और इसको लिख लेंगे हम ग्यारह गुणा सात और इसको लिख लेंगे हम लोग ग्यारह गुणा तीन। lcm ले लेंगे अब इनका। lcm फ्रैक्शन का आसान है लेना। lcm में जो फ्रैक्शन होती है ऊपर वालों का lcm और नीचे वालों का hcf. तो यहाँ पर हम लोग lcm ले रहे हैं इनका। तो lcm कितना है हमारे पास? सात, ठीक है, और ग्यारह और तीन, ये नंबर्स हैं हमारे पास, ठीक है। सात है, ग्यारह है और तीन है, और नीचे पाँच, ये पंद्रह, दस और ये पाँच, तो यहाँ पर नीचे कितना आएगा? पाँच। आप लोग लिखेंगे कितना आएगा आपका? सेवेंटी सेवन, और ये तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो पाँच से भाग देना ही पड़ेगा, सतहत्तर इंटू तीन और डिवाइड बाई कितना? पाँच। तो मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा? दो सौ दस, दो सौ इकतीस आएगा, दो सौ इकतीस और डिवाइड बाई पाँच, तो छियालीस पंजे दो सौ तीस, तो छियालीस सही एक बटे पाँच। तो ये छियालीस मिनट तो हमारे पास पूरा पूरा आ गया, छियालीस मिनट। एक बटे पाँच का कहानी ख़त्म कर दो। एक बटे पाँच में यदि आप मल्टीप्लाई कर दो साठ से, तो सेकंड में आप इसे बदल सकते हो। कितना आएगा यहाँ से? बारह सेकंड। तो छियालीस मिनट बारह सेकंड आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। छियालीस मिनट बारह सेकंड ये आपका आंसर होगा। कर लोगे? सत्रह प्रश्न हमने कर लिए इस PDF में। हमारे पास अगला जो सवाल है ये आप कर लेना, इक्कीस शेष बचे, ठीक है, कर लोगे आप इस सवाल को। ये लो, पाँच घंटियाँ, ये वही सवाल है पाँच घंटियों वाला, जैसा अभी मैंने धावक का कराया। छः सात आठ नौ बारह सेकंड के अंतराल पर बजते हैं, कितने सेकंड बाद वे फिर एक साथ बजेंगे। तो यहाँ पे कितना आएगा? यहाँ पर छः सात आठ नौ बारह का lcm आप ले लो, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल अगर आप सात को छोड़ दो, सात को छोड़ दो तो lcm कितना बनेगा? छः आठ नौ और बारह से कटने वाली बहत्तर होती है एक संख्या, तो बहत्तर, लेकिन सात हमारे पास और है, तो सात दूनी चौदह का चार का, यानी कि संख्या का इकाई अंक कितना होगा? चार, और वो एक ही ऑप्शन है आपके पास, पाँच सौ चार। कहानी हो गई ख़त्म, आगे चलो, ठीक है। यदि नौवीं कक्षा के छात्रों की छः आठ बारह या सोलह की पंक्तियाँ बनाई जाती हैं तो कोई भी छात्र छूटता नहीं है, तदनुसार उस कक्षा में छात्रों की कुल संभावित संख्या कितनी है। देखो कोई भी क्लास है, मैं लाइन बनाना स्टार्ट करता हूँ, और जो मैं पंक्तियाँ बनाता हूँ उन पंक्तियों में अगर आप प्रत्येक पंक्ति में छः छः बालक खड़े करते हो तो भी पंक्तियाँ क्या होती हैं, पूरी पूरी बनती हैं, कोई भी छात्र बचता नहीं है। अगर मैं आठ आठ बालक खड़े करता हूँ तो भी पंक्तियाँ पूरी बनती हैं, कोई बालक छूटता नहीं है। तो इसका मतलब क्या है, स्टूडेंट कितने रहे होंगे, या तो चौबीस रहे होंगे। अगर आप छः छः बालक खड़े करो, छः इसमें खड़े कर दिए, छः इसमें खड़े कर दिए, छः इसमें, छः इसमें, चार पंक्तियाँ बन जाएंगी। अगर आप आठ आठ खड़े करो तो आठ पहली में, आठ दूसरी में और आठ तीसरी में। इसका मीनिंग क्या है, हम एक बात तो क्लियर कर लिया हमने कि कोई भी संख्या ऐसी होगी स्टूडेंट की जो छः और आठ दोनों से कटेगी, या फिर वो अड़तालीस हो सकती है या फिर वो बहत्तर हो सकती है, इस तरह से होगी। कहने का मतलब lcm ही तो ले रहे हैं हम लोग, जो चौबीस आया है, चौबीस क्या है, lcm है, तो हम लोग lcm ले लेते हैं किसका, छः आठ बारह और सोलह भी है इसमें, तो हमारे पास नाइन्टी सिक्स बनेगा यहाँ पर। बात समझ में आ गई क्या, क्लियर है? वाह भाई वाह, मज़ा आ गया। क्लियर है सवाल। ये सवाल आप लोग कर लेना, वही है, इसमें टाइम दिया हुआ है और कितनी देर बाद फिर से मिलेंगे। तो इसका जो आंसर है मुझे नहीं पता क्या बनेगा, और इसलिए आपसे विनती है कि आप लोग इसे करना। ठीक, तीन व्यक्ति हैं, सात मिनट, आठ मिनट, दस मिनट में एक चक्कर पूरा कर लेते हैं। चलने के बाद वे तीनों पहली बार कितनी देर बाद मिलेंगे, कर लोगे? बिल्कुल कर लोगे, होशियार बालक हो। आप लोगों को अब मैं एक सवाल देता हूँ, ये पहिए के दांते वाला तेईसवा, खुद करना। ये सवाल आप कर लोगे, ठीक है, सेम सवाल है। वे दोबारा पहली बार अपने प्रारंभिक बिंदु पर कितने समय बाद मिलेंगे, बिल्कुल। और ये सवाल, तीन सवाल मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, ये सवाल आपको मतलब आपको ही करने हैं। आज के सवाल काफ़ी अच्छे थे बीच बीच में, तो इन सवालों को अच्छे से, प्यार से और ध्यान से करना। आज के लिए इतना ही। Good night, take care, bye.